दोस्तों ए एस डी सी पे रिसर्च करते वक्त मुझे एक ऐसी कमाल की जानकारी मिली है जो कि आपकी बेरोजगारी को हमेशा के लिए दूर कर सकती है। जी हाँ, भारत सरकार की तरफ से एक प्रधानमंत्री नेशनल Apprenticeship mela का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें कि इंडिया के दो सौ अलग अलग लोकेशंस पे ये मेला ऑर्गेनाइज किया जाएगा, जिसमें हजार से भी ज्यादा कंपनीज पार्टिसिपेट कर रही हैं। इसका मतलब यहाँ पे बल्क में हायरिंग होने वाली है और कोई भी फिफ्थ क्लास से लेके twelfth pass स्टूडेंट या फिर I T I holders, diploma holders and graduates यानी कि BTech होल्डर्स इनमें अप्लाई कर सकते हैं। पर इस मेले में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको पहले से अपनी सीट बुक करनी होगी, रजिस्ट्रेशन करवा के। उसका पूरा प्रोसेस आगे आपको वीडियो में बताने वाला हूं, तो मेक श्योर आप वीडियो के हर एक स्टेप को केयरफुली सुनना और उसको अप्लाई करना। तो चलिए बिना किसी देरी के जानते हैं रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के बारे में। ऑल राइट, तो देखो बेसिकली ये जो मेला है वो बारह छह दो हजार तेईस यानी कि आने वाले सोमवार को अलग अलग लोकेशंस पे ऑर्गेनाइज किया जाएगा। अगर आप ये वीडियो बारह तारीख के बाद भी देख रहे हो तो आगे आपको बहुत सारी वैल्यूएबल जानकारी मिलने वाली है जो कि आपके लिए जानना बेहद जरूरी है। लोकेशन का पता लगाने के लिए सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पे आना है, इसका भी प्रोसेस आगे आपको पता चलेगा। आने के बाद यहाँ पे आपको एक सर्च कॉलम दिखेगा जिसमें कि है click for nearest centre location. तो आप जिस भी स्टेट से हो उसका नाम यहाँ पे टाइप करना है। एग्जाम्पल के लिए अगर आप झारखंड से हो तो यहाँ पे आप झारखंड टाइप करो, then search करो तो झारखंड में जितने भी डिस्ट्रिक्ट में ये मेला ऑर्गेनाइज किया जा रहा है सभी का डिटेल आपको मिल जाएगा। एग्जाम्पल के लिए गुमला की बात करें तो इस पर क्लिक करते ही गुमला में जिस भी लोकेशन में ये मेला ऑर्गेनाइज किया जा रहा है उसका पूरा एड्रेस एज वेल एज वहाँ के सभी कोऑर्डिनेटर्स का कॉन्टैक्ट डिटेल आपको मिल जाएगा। साथ ही नीचे कौन सी कंपनीज यहाँ पे आ रही हैं, कितनी वैकेंसीज के साथ आ रही हैं और कौन से ट्रेड के लिए आ रही हैं, सारी जानकारी आपको इसी पोर्टल पे मिलने वाली है। पर यहाँ पे एक कैच ये है कि बहुत सारे लोकेशंस के लिए ये डेटा अभी अपडेट नहीं किया गया है। जैसे कि अगर बिहार की बात करें तो बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट में अभी आपको सेंटर का भी लोकेशन नहीं बताया गया है, तो आपको कुछ दिन वेट कर लेना है, जल्दी ही बारह तारीख से पहले ये डेटा अपडेट कर दिया जाएगा। अभी देखो इस पूरे मेले में आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा उसमें आपको ऑन the spot interview देना पड़ेगा, assessment tests भी होगा। जैसे ही आप ये सारी चीजें क्लियर कर लोगे आपको अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग ऑफर दे दिया जाएगा। क्योंकि ये एक नेशनल Apprenticeship mela है तो हो सकता है यहाँ पे आपको फुल टाइम जॉब देखने को ना मिले, बट अच्छी अच्छी कंपनीज आपको अप्रेंटिसशिप ऑफर करने वाली है। डेट एंड टाइमिंग की बात करें तो बारह छह दो हजार तेईस सुबह नौ से लेके शाम पांच बजे तक ये मेला ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। लोकेशंस का पता चल गया, अब चलो जानते हैं कि कैसे इसमें रजिस्ट्रेशन करवाना है। तो देखो सिंपली इस वेबसाइट पे आना है, उसके लिए गूगल पे जाके टाइप करो P M N A M and उसके बाद जो पहली वेबसाइट आए उस पर सिंपली क्लिक कर दो। क्लिक करते ही आप डायरेक्टली इस वाले पेज पे आओगे एंड यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन का ऊपर ऑप्शन दिख रहा होगा जिसमें कि सबसे पहला ऑप्शन है कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन। इस पे वापस से क्लिक करो एंड कुछ बेसिक डिटेल्स को भरो, like are you a candidate, yes. उसके बाद यहाँ पे न्यू यूजर पे क्लिक करो अगर आपके पास आईडी नहीं है तो। यहाँ पे आपको स्टेट डालना है, डिस्ट्रिक्ट डालना है, कौन सा ईयर है दो हज़ार तेईस और मंथ, जिस भी मंथ में आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर रहे हो। उसके बाद कुछ पर्सनल डिटेल जिसमें कि नाम, फैमिली मेंबर का नाम, relationship, date of birth, gender, mobile number, alternative mobile number, mail I D, password, ये सारी चीजें भर के यहाँ पे टिक मार्क करके सबमिट कर देना है। देखो, आप मेल आईडी और मोबाइल नंबर वही देना जो कि आप रेगुलर यूज करते हो, क्योंकि अगर आपने गलत दे दिया तो फर्दर इन्फॉर्मेशन आपको मिल नहीं पाएगी। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में भी एक कैच है, यहाँ पे जो स्टेट वाला कॉलम है उसमें अभी स्टेट्स शो नहीं हो रहा है, जिसकी वजह से आगे का जो प्रोसेस है वो मैं आपको दिखा नहीं पा रहा हूँ, बट जल्दी ही इस कैच को भी दूर कर लिया जाएगा। और इनकेस अगर आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नहीं भी करवा पाते हो तो आप डायरेक्टली उस लोकेशन पे जाके उस दिन ऑन the spot भी रजिस्ट्रेशन करवा पाओगे, इसलिए आपको घबराने की जरूरत नहीं है। बस आपको लोकेशंस का पता लगा लेना है ताकि आप सही समय पे वहां पे पहुंच सको। तो जाने से पहले एक बार आप कोऑर्डिनेटर से भी जरूर कोऑर्डिनेट कर लेना। इस मेले में जाने से पहले तीन बातों का आपको खास ध्यान रखना है। सबसे पहला, अपना जितना भी एजुकेशनल डॉक्यूमेंट है उसका कम से कम पांच से दस जेरोक्स कॉपी जरूर करवा लेना, क्योंकि वहां पे आपको मल्टीपल कंपनीज दिखेगी जिसमें कि आप अप्लाई कर पाओगे, तो हर जगह पे आपको एक कॉपी देने की जरूरत पड़ेगी। सेकंड, इंटरव्यू में जाने से पहले फॉर्मल ड्रेस के साथ जाना, साथ ही अपनी क्वालिफिकेशन एंड अपने रिज्यूम में जो भी आपने स्किल मेंशन किया है उनसे रिलेटेड जानकारी लेके जाना ताकि आप इंटरव्यू में फेल ना हो जाओ। तो ये था पूरा प्रोसेस। अगर आपको इस पूरे प्रोसेस में कहीं भी कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप कमेंट करके बताओ। अब आपका काम है कि ये इन्फॉर्मेशन को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करके पहुंचाना। जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लेना। जल्दी ही मिलेंगे अगली इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you.